नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 6 March 2021 और स्वागत है आपका Editorial Discussion में। हिंदू में देखो आज एक इशू इंपॉर्टेंट है India की साइबर सिक्योरिटी से संबंधित, और एक इशू हम उठाएंगे इंडियन एक्सप्रेस का स्टेट फाइनेंस कमीशन से संबंधित, काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। तो दो इशू हम आज डिटेल से डिस्कस करेंगे, चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल India की साइबर सिक्योरिटी से संबंधित है। आप जीएस पेपर 3 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हैं। ये सारे एस्पेक्ट्स हम शामिल करेंगे इस आर्टिकल के डिस्कशन में। क्या कंटेस्ट है? देखो, हाल ही में India के कुछ क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे मुंबई में पावर सिस्टम पर साइबर अटैक देखने को मिला और आरोप ये लग रहा है ये चाइना स्पॉन्सर्ड साइबर अटैक था। मतलब चाइना ने अपने कुछ एक्टर्स को सपोर्ट किया इस साइबर अटैक को कैरी आउट करने के लिए। यूएस का एक न्यूज़पेपर है New York times. New York times में यूएसए की एक सिक्योरिटी एजेंसी के हवाले से कहा गया था कि India में ना सिर्फ अभी पिछले हफ्ते जो ये साइबर अटैक देखने को मिला ये चाइना स्पॉन्सर्ड था, बल्कि देखो अब तो ये भी कयास लगाए जाने लगे हैं पिछले साल अक्टूबर में मुंबई में जो मैसिव पावर आउटरेज देखने को मिला था वो भी चाइना स्पॉन्सर्ड टेरर अटैक का एक हिस्सा था। देखो वैसे यूनियन मिनिस्ट्री ने अभी हाल ही में जो साइबर अटैक हुआ उसमें चाइना का हाथ सीधा सीधा होने से इनकार किया। उसके पीछे फॉरेन पॉलिसी भी इन्वॉल्व है। फॉरेन पॉलिसी कैसे? देखो सेंट्रल गवर्नमेंट को ये लगता है कि मुश्किल से चाइना के साथ रिलेशंस थोड़े ठीक हुए हैं और पेंगोंग सो लेक के पास डिसएंगेजमेंट के लिए सहमति बनी है। अगर सीधा सीधा अभी चाइना के ऊपर आरोप लगाया जाएगा कि चाइना ने साइबर अटैक करवाया India के पावर सिस्टम के ऊपर, तो फिर चाइना के साथ फिर से रिलेशंस खराब हो सकते हैं। तो यूनियन मिनिस्ट्री ने तो सीधा सीधा आरोप नहीं लगाया है, लेकिन यूएसए की एक एजेंसी ने साफ तौर पर कहा है हमारे पास सबूत हैं, ये चाइनीज स्पॉन्सर्ड साइबर अटैक था India के पावर सिस्टम के ऊपर। इसके अलावा देखो एक या दो दिन पहले, कल परसों की बात है, माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा भी ये आरोप लगाया गया कि उनके मेल सिस्टम को और कैलेंडर सिस्टम को हैक करने की कोशिश की गई है और उन्होंने भी इनडायरेक्टली चाइना पर ही आरोप लगाया कि चाइना लिंक्ड जो साइबर अटैकर हैं उन्होंने माइक्रोसॉफ्ट के मेल सिस्टम और कैलेंडर सिस्टम को हैक करने की कोशिश की। जब देखो ऑस्ट्रेलिया और चाइना के रिलेशंस खराब हुए थे तब भी ऑस्ट्रेलिया के काफ़ी साइबर इंफ्रास्ट्रक्चर पर साइबर अटैक हुआ और उसका आरोप भी चाइना पर ही लगा था। देखो आज के समय में विभिन्न देश, इस केस में हम चाइना की बात कर रहे हैं, तो विभिन्न देश साइबर वारफेयर को ज़्यादा तवज्जो क्यों दे रहे हैं, इसके देखो काफ़ी सारे रीजंस भी हैं। मैं आपको एग्जांपल देता हूं। देखो, चाइना ने अभी माना कि गलवान वैली की घटना में उनके चार जवान मारे गए। उसके बाद चाइना की सोशल मीडिया में बहुत ज़्यादा आउटरीच देखने को मिला, नाराज़गी देखने को मिली चाइना की सरकार के प्रति कि आपकी ये पॉलिसीज़ हैं जिसकी वजह से चार जवान मारे गए। तो कहने का मतलब समझिए कि आज के समय में विभिन्न देश जनता का प्रेशर हैंडल करते हैं। जब भी उनका एक जवान मारा जाता है तो फिर जनता का प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है उस देश की सरकार पर कि आप क्या पॉलिसीज अपना रही हो, हमारे जवान शहीद हो रहे हैं। जबकि साइबर वारफेयर में क्या है, आप दुश्मन देश को नुकसान पहुंचाते हो लेकिन इसमें आपका नुकसान नहीं होता, क्योंकि देखो इसमें एनोनिमिटी यानी अज्ञात रहते हैं वो लोग जो साइबर अटैक को अंजाम देते हैं, पता ही नहीं लगता कि किसने साइबर अटैक को अंजाम दिया। और देखो एक एक बात और बताऊं आपको, विकीलीक्स यूएस का डेटा लीक हुआ था, उसमें यह बात सामने आई जो सीआई है यूएस की सेंट्रल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, इनके पास तो ऐसी पावर है, ऐसी टेक्नोलॉजी है कि अगर किसी देश के ऊपर अटैक हुआ, मान लीजिए साइबर अटैक India के ऊपर हुआ, तो फिर, और ये यूएसए ने करवाया, वो जानबूझ के ऐसे सबूत छोड़ देंगे कि इन्वेस्टिगेटर को ये लगे कि अटैक जो है वो यूएसए ने नहीं चाइना ने करवाया है। समझ गए आप बात को? मतलब यूएसए के पास ऐसी भी पावर है कि वो खुद साइबर अटैक करवाए किसी देश के ऊपर और जानबूझ के सबूत ऐसे छोड़ दे कि शक जाए किसी दूसरे देश के ऊपर। और देखो यूएसए के पास ऐसी पावर है, यूएसए ऐसे काम करता है, वो तो उनके जो कॉन्फिडेंशियल डॉक्यूमेंट्स हैं वो लीक हो गए तब जनता को पता लग गया। अदरवाइज दूसरे जो मेजर कंट्रीज हैं, फॉर एग्जांपल चाइना, चाइना भी ऐसे काम जरूर करता ही होगा। तो ये काफ़ी सारे रीजंस हैं जिसकी वजह से साइबर वारफेयर के चांसेस ज़्यादा हैं आने वाले समय में। इसीलिए साइबर वारफेयर को फिफ्थ डायमेंशन ऑफ वारफेयर भी कहा जाता है। पहले वाले चार डायमेंशन कौन से हैं? हवा में लड़ाई, पानी में लड़ाई, आसमान में लड़ाई और चौथे नंबर पे स्पेस वारफेयर, पांचवें नंबर पे साइबर वारफेयर। अगर देखो हम पास्ट में हमारे देश में जो साइबर अटैक्स हुए हैं उनकी बात करें, सबसे पहले जिक्र आता है गोस्ट नेट का। 2009 की एक घटना है, एक साइबर एस्पायोनेज नेटवर्क जिसको नाम दिया गया था गोस्ट नेट, ये टारगेट कर रहा था India में जो तिब्बतियन गवर्नमेंट इन एक्साइल है इसके इंफ्रास्ट्रक्चर को, और काफ़ी सारे दूसरी इंडियन एम्बेसीज को भी टारगेट कर रहा था ये गोस्ट नेट। अब देखो तिब्बतियन गवर्नमेंट इन एक्साइल, इसके इंफ्रास्ट्रक्चर को टारगेट करना किसके इंटरेस्ट इन्वॉल्व हो सकते हैं? साफ तौर पे चाइना के। और दूसरे देशों को क्या लेना देना कि जो तिब्बतियन गवर्नमेंट इन एक्साइल है India में उसके इंफ्रास्ट्रक्चर को टारगेट किया जाए।
जब देखो इस मामले पर और ज़्यादा रिसर्च की गई तो रिसर्चर्स ने पाया कि एक शैडो नेटवर्क यानी एक वास्ट साइबर एस्पियोनेज ऑपरेशन चलाया जा रहा है India के अगेंस्ट, जिसने India की काफ़ी सारी एंटिटीज़ को टारगेट किया है, including military establishments, news publications, even the National Security Council secretariat, जिसके ऊपर जिम्मेदारी होती है इस प्रकार के अटैक्स को रोकने की। और उस डिस्कवरी में देखो ये भी सामने आया, उस इन्वेस्टिगेशन में ये ये भी सामने आया काफ़ी सारे India के जो कॉन्फिडेंशियल डॉक्यूमेंट्स हैं वो कॉम्प्रोमाइज़ हुए हैं। जब ये मामला पार्लियामेंट में उठा तो उस समय सचिन पायलट मिनिस्टर थे, उन्होंने जवाब दिया कि हम इस पूरे मामले की इन्वेस्टिगेशन कर रही हैं। तो आप बताइए क्या कुछ सामने आया होगा इन्वेस्टिगेशन में? कुछ नहीं, ठंडे बस्ते में डाल दी गई इन्वेस्टिगेशन। लेकिन देखो सिर्फ एक ही साइबर अटैक नहीं हुआ India में पास्ट में। स्टक्सनेट वायरस, ये वायरस देखो तब सुर्खियों में आया था जब आरोप लगा था कि इजराइल ने इस वायरस की सहायता से ईरान के न्यूक्लियर इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचाया है। इस वायरस का अटैक India में भी देखने को मिला था। सकफ्लाई, ये जो वायरस था इसने ना सिर्फ गवर्नमेंट को अटैक किया बल्कि प्राइवेट एंटिटीज को भी अटैक किया। एक कंपनी जो कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज यानी एनएसई को IT services provide कर रही थी, उस कंपनी पर अटैक हुआ इस सकफ्लाई वायरस की सहायता से। इसके बाद है डी ट्रैक, इसने देखो पहले India के बैंक्स को टारगेट किया और बाद में तमिलनाडु में कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट को अटैक किया गया, टारगेट बनाया गया, निशाना बनाया गया। 2019 की घटना है। तो ये तो हमने बात की पास्ट में India में हुए साइबर अटैक्स की, कुछ घटनाओं का जिक्र हमने किया। अब बात करते हैं सरकार की तरफ से क्या एक्शंस लिए गए हैं इन घटनाओं से निपटने के लिए। देखो पिछले दो दशकों में यानी 20 सालों में सरकार ने अच्छे खासे एफर्ट्स लगाए हैं ताकि इस प्रकार के अटैक्स के अगेंस्ट एक रिजिलियंस जनरेट किया जा सके, मतलब साइबर अटैक्स अगर होते भी हैं तो उनसे निपटा जा सके, उनको फोइल किया जा सके, असफल बनाया जा सके। काफ़ी सारे साइबर जो पोर्टफोलियोज हैं वो तो पीएमओ में ही आते हैं, prime minister office directly deal करता है इन साइबर पोर्टफोलियोज से। कुछ एक का जिक्र हम करते हैं। नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल, इसको सामान्यतः चेयर किया जाता है नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर के द्वारा, और India की साइबर पॉलिसी इकोसिस्टम को शेप करने में national security council important role play करती है। इसके बाद है national information board, national security adviser इसे भी चेयर करते हैं। ये एक एपेक्स बॉडी है जो कि साइबर सिक्योरिटी पॉलिसी मेकिंग संबंधित मामलों में वेरियस मिनिस्ट्रीज के बीच कोऑर्डिनेशन इस्टेब्लिश करने का काम करती है। इसके बाद है national critical information infrastructure protection centre.
ये देखो इस्टाब्लिश हुआ था एनटीआरओ यानी नेशनल टेक्निकल रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के अंतर्गत जनवरी 2014 में। काम दिया गया था India का जो क्रिटिकल इंफॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर है उसे प्रोटेक्ट करना। आप बताइए क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर कौन सा इंफ्रास्ट्रक्चर होता है? देखो यही जैसे पावर और एनर्जी संबंधित इंफ्रास्ट्रक्चर, बैंकिंग का इंफ्रास्ट्रक्चर, टेलीकॉम का इंफ्रास्ट्रक्चर, जिसमें डिसरप्शन अगर आता है तो नॉर्मल जो जनजीवन है वो अस्त व्यस्त हो जाएगा। ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर को आप कह सकते हो क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर। इसके बाद नेक्स्ट है national cyber security coordinator. National cyber security coordinator का काम क्या है? देखो 2015 में प्राइम मिनिस्टर ने ये ऑफिस इस्टेब्लिश किया था नेशनल साइबर सिक्योरिटी कोऑर्डिनेटर, जिसका काम ये है स्ट्रेटेजिक साइबर सिक्योरिटी इश्यूज पर प्रधानमंत्री को एडवाइस देना। तो प्रधानमंत्री को एडवाइस दी जाती है नेशनल साइबर सिक्योरिटी कोऑर्डिनेटर के द्वारा। नेक्स्ट है computer emergency response team C E R T in. देखो देश में नॉन क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर से संबंधित जब थ्रेट्स आती हैं तो फिर उनको डील करने के लिए ये नोडल बॉडी है कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पॉन्स टीम। ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती है? Ministry of electronics and information technology. Next है डिफेंस साइबर एजेंसी। हाल ही में मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा defence information assurance and research agency को अपग्रेड किया और इस्टाब्लिश की डिफेंस साइबर एजेंसी। यानी पहले ये पुरानी जो एजेंसी हुआ करती थी इसको अपग्रेड करके नई एजेंसी बनाई है जिसका नाम है डिफेंस साइबर एजेंसी। ये इंडियन आर्म्ड फोर्सेस की एक ट्राई सर्विस कमांड है ताकि कल को India को अगर साइबर ऑपरेशंस लॉन्च करने हैं तो उन साइबर ऑपरेशंस को जॉइंटली कंट्रोल किया जा सके और कोऑर्डिनेट किया जा सके। उसी मकसद के साथ ये डिफेंस साइबर एजेंसी इस्टाब्लिश की गई है। इस एजेंसी का काम यह भी होगा कि India के, के लिए साइबर डॉक्ट्रिन को क्राफ्ट करना। अभी India का देखो न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन तो है, जैसे ही India ने न्यूक्लियर वेपन्स का निर्माण किया तो India ने अपना न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन भी बनाया जिसे जनता में पब्लिश भी किया गया, लेकिन India का अभी कोई साइबर डॉक्ट्रिन नहीं है। नेक्स्ट है कोऑर्डिनेशन सेंटर्स। ये तो कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट एजेंसी है नहीं, इसे आप छोड़ दीजिए। कंसर्न्स की बात करते हैं, ये तो हमने डिस्कस कर लिया सरकार के क्या एफर्ट्स हैं इस प्रकार के साइबर अटैक्स से निपटने में। अब कंसर्न्स और चैलेंजेस की बात करते हैं। देखो पहला चैलेंज तो यही है जो पॉइंट हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि विभिन्न देशों के पास अभी ऐसी टेक्नोलॉजी और पावर है जिसकी सहायता से साइबर अटैक वो खुद करें, लेकिन जानबूझ के ऐसे एविडेंस वो छोड़ दें, शक जाए दूसरे देश के ऊपर। इससे दो देशों के बीच में रिलेशंस खराब हो सकते हैं, युद्ध जैसी सिचुएशन भी पैदा हो सकती है, जबकि वो देश जिसने एक्चुअल में साइबर अटैक को अंजाम दिया वो साइड में खड़ा होकर हंसता रहेगा, देखो साइबर अटैक हमने किया और ये दो देश आपस में लड़ रहे हैं, ब्लेम गेम खेल रहे हैं। नेक्स्ट इशू है इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क का। देखो जैसा हमने डिस्कशन में जाना, इतनी सारी एजेंसीज हैं हमारे देश में, हमने तो कुछ ही को डिस्कस किया, और भी काफ़ी सारी एजेंसीज हैं साइबर थ्रेट से निपटने के लिए, बट ये दिक्कत है, आपस में कोऑर्डिनेशन की दिक्कत पैदा हो जाती है जब इतनी सारी एजेंसीज, इतने सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं। क्लैरिफाई नहीं हो पाता कि किसका एक्चुअल में काम क्या है, ओवरलैपिंग रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं। जब कोई साइबर अटैक हो जाता है तो पैरेलली कई सारी एजेंसीज जांच स्टार्ट कर देती हैं, जांच प्रभावित होती है। तो ये नेशनल साइबर सिक्योरिटी स्ट्रेटेजी जिसको जिसका ड्राफ्ट तैयार किया गया है नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के द्वारा, लेकिन देखो इसे अभी तक पब्लिक डोमेन में नहीं डाला गया है। मैं फिर से बोलता हूं, नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने एक स्ट्रेटजी तो तैयार की है, नेशनल साइबर सिक्योरिटी स्ट्रेटजी, लेकिन अभी इसे पब्लिक डोमेन में नहीं डाला गया है। तो राइटर कहते हैं इस नेशनल साइबर सिक्योरिटी स्ट्रेटजी में ये क्लैरिफाई करने की आवश्यकता है कि किस एजेंसी की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होगी, और ये भी इंश्योर करना होगा इस स्ट्रेटजी में कि वेरियस एक्टर्स के बीच में कोऑर्डिनेशन हो और अकाउंटेबिलिटी भी फिक्स, फिक्स की जा सके। जैसे क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर पे अगर अटैक होता है तो अकाउंटेबिलिटी किसकी होगी, जवाबदेही किसकी होगी। अगर ऐसा होता है तो फिर इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म स्ट्रोंग होगा। अभी तो देखो रिस्पॉन्सिबिलिटीज कई कई लोगों की हैं, और एक चीज़ आपको बता दूं, कई सारे लोगों की एक ही समय में रिस्पॉन्सिबिलिटी मतलब किसी की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं, फिर ब्लेम गेम चलता है कि ये आपकी जिम्मेदारी थी, आपकी जिम्मेदारी थी। नेक्स्ट कंसर्न है डेटरेंस का। डेटरेंस का क्या मतलब है, मैं आपको एग्जाम्पल की सहायता से बताता हूं। देखो India के पास अभी न्यूक्लियर वेपन्स हैं, तो इन न्यूक्लियर वेपन्स की सहायता से India ने एक डेटरेंस क्रिएट कर लिया है, डर पैदा कर दिया है चाइना में कि अगर हमने India के ऊपर न्यूक्लियर वेपन्स का अटैक किया तो India के पास भी न्यूक्लियर वेपन्स हैं, तो India भी हमारे ऊपर न्यूक्लियर वेपन्स की सहायता से हमला करेगा। तो ये सोच के चाइना कभी भी India के ऊपर न्यूक्लियर अटैक नहीं करेगा। तो ये क्या है, ये डेटरेंस है। डेटरेंस का मतलब होता है दुश्मन देश को डर दिखा के रोकना। India के पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं, India ने कभी इस्तेमाल नहीं किया और कभी करेगा भी नहीं, लेकिन एक डर जो है ना कि हाँ हमारे पास वेपन्स हैं तो आप हमारे ऊपर अटैक करने की हिम्मत मत कीजिए, वो डर ही बहुत कुछ कह देता है, वो डर ही दुश्मन देश को रोक देता है India के ऊपर अटैक करने से। तो उस प्रकार का डर India अपने साइबर डोमेन में काम आ, कायम करने में नाकामयाब साबित हुआ है। अगर देखो हमारे पास भी साइबर अटैक की ज़बरदस्त पावर होगी, ज़बरदस्त टेक्नोलॉजी होगी, तो दुश्मन देश डरेंगे कि हमने अगर India के ऊपर साइबर अटैक करवाया तो बदले में India भी करवाएगा। लेकिन वो डर अभी तक हम दुश्मन देश में कायम नहीं कर सके हैं। तो साइबर डोमेन में भी India के पास डेटरेंस होनी चाहिए, India के पास इतनी पावर होनी चाहिए कि दुश्मन देश हिम्मत ना करे India के ऊपर साइबर अटैक कैरी आउट करवाने की। इसके बाद नेक्स्ट इश्यू साइबर डॉक्ट्रिन से संबंधित है, जैसा हमने पहले डिस्कस किया। अभी देखो जैसा हमारे पास न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन है वैसा साइबर डॉक्ट्रिन नहीं है, तो साइबर डॉक्ट्रिन भी India का होना चाहिए। साइबर डॉक्ट्रिन नहीं है ना तो फिर रूल्स ऑफ एंगेजमेंट नहीं पता है कि जब कोई देश हमारे ऊपर साइबर अटैक करेगा तो India का क्या रिस्पॉन्स होगा। ये रिस्पॉन्स एडहोक हो सकता है, और जबकि पहले से हमारा साइबर डॉक्ट्रिन हो तो दुश्मन देश को भी पता हो कि India के ऊपर अगर साइबर अटैक हम करवाएंगे तो India का रिस्पॉन्स ऐसा हो सकता है। तो साइबर डॉक्ट्रिन का होना जरूरी है। नेक्स्ट पॉइंट में देखो ये बोला जाता है, देखो हमेशा से ग्लोबल स्टेज पर India न्यूक्लियर वेपन्स से संबंधित डिटेल डिबेट हो या फिर डिसआर्मामेंट से संबंधित डिबेट हो, India अपना पक्ष जाहिर करता रहा है। और काफी बार तो India ने डिसआर्मामेंट और न्यूक्लियर वेपन्स से संबंधित डिबेट को एक डायरेक्शन भी प्रोवाइड की है। और यही देखो चीज India को साइबर वारफेयर से संबंधित मामलों में करनी चाहिए। साइबर इश्यूज पर अभी ग्लोबल स्टेज पर काफ़ी डिबेट्स चलती हैं, तो India को अपना पोस्चर जाहिर करना चाहिए, India की क्या सोच है साइबर अटैक को लेके, साइबर वारफेयर को लेके, ताकि India अपने हिसाब से ग्लोबल रूल्स को सेट कर सके। लेकिन अभी देखो ग्लोबल स्टेज पे जब साइबर वारफेयर संबंधित इश्यूज की चर्चा होती है तो India वो एक्टिविज्म, वो एक्टिव रोल प्ले नहीं करता जितना India पहले किया करता था न्यूक्लियर वेपन्स के मामले में। लास्ट में वे फॉरवर्ड में देखो कहा जाता है India को ना सिर्फ अपने साइबर इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत बनाना होगा, मतलब ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर हो जिसमें जीरो एक्सप्लोइट की संभावना कम से कम हो। जीरो एक्सप्लोइट क्या होता है, मैं आपको एग्जांपल की सहायता से बताता हूं। मान लीजिए आपने सारा सिलेबस कर लिया, गलती से दो तीन चैप्टर आपके रह गए ज्योग्राफी के, और उन्हीं दो तीन चैप्टर से यूपीएससी ने बहुत सारे क्वेश्चन पूछ लिए। तो मतलब यूपीएससी ने आपका जीरो एक्सप्लोइट किया, आपका दो तीन चैप्टर जो गलती से छूट गए थे जानबूझ के यूपीएससी ने वहीं से क्वेश्चन पूछे। एग्जाम्पल है सिर्फ ये समझने के लिए है कंसेप्ट। उसी प्रकार से जब देखो कोई कंपनी सॉफ्टवेयर बनाती है ना, जबरदस्त सॉफ्टवेयर बनाया, सिक्योरिटी भी सुनिश्चित की, लेकिन दो तीन जगह ऐसी छूट गई जहां पे सिक्योरिटी मजबूत नहीं है और हैकर्स ने उन्हीं जगह का फायदा उठाया, इसे कहा जाता है जीरो एक्सप्लोइट। समझ गए?
तो लास्ट में वे फॉरवर्ड में यही कहा जाता है कि कोऑर्डिनेशन आप अपना इंप्रूव कीजिए, ना सिर्फ गवर्नमेंट के अंदर बल्कि नेशनल लेवल पे, स्टेट लेवल पे। अभी देखो महाराष्ट्र की सरकार ये कह रही है कि हाँ सेबोटाज है पावर सिस्टम पर जो अटैक हुआ है, यूनियन मिनिस्ट्री इनकार कर रही है। ऐसा नहीं होना चाहिए, मतलब स्टेट लेवल पे एजेंसीज अलग कुछ बोल रही हैं, यूनियन लेवल की एजेंसीज कुछ अलग बोल रही हैं। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया साइबर इंफ्रास्ट्रक्चर से संबंधित। चलते हैं आगे। इसके बाद हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है स्टेट फाइनेंस कमीशन से संबंधित। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये सारे एस्पेक्ट्स हम कवर करेंगे इस आर्टिकल की डिस्कशन में। देखो सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में ये साफ तौर पे कहा गया था, जब ये अमेंडमेंट्स आई थी तो आर्टिकल 243 आई ऐड किया गया और 243 वाई भी ऐड किया गया। 243 आई ये कहता है संविधान का कि स्टेट गवर्नर को हर पाँच साल में एक स्टेट फाइनेंस कमीशन का गठन करना है। जैसे देखो यूनियन लेवल पे प्रेसिडेंट के द्वारा हर पाँच साल के बाद यूनियन फाइनेंस कमीशन का गठन किया जाता है, उसी प्रकार से ये प्रोविजन 93 के आसपास किया गया था जब सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स आई थी। काम क्या होगा इन स्टेट फाइनेंस कमीशंस का? जैसे देखो यूनियन फाइनेंस कमीशंस का काम होता है फॉर्मूला तय करना जिसके बेसिस पे रेवेन्यू शेयर किया जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा स्टेट गवर्नमेंट के साथ में, रिकमेंडेशंस देना कैसे स्टेट गवर्नमेंट्स जो हैं वो अपना रेवेन्यू और अच्छे ढंग से मोबिलाइज कर सकें, तो इस प्रकार की रिकमेंडेशंस देना काम होता है यूनियन फाइनेंस कमीशन का। उसी प्रकार से स्टेट फाइनेंस कमीशन को भी काम दिया गया है कि वो लोकल लेवल पे जो पंचायत होती हैं, पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस या फिर म्युनिसिपैलिटीज, इनके साथ रेवेन्यू शेयरिंग का फॉर्मूला तय करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोकल बॉडीज़ को रेवेन्यू दिया जा सके। इसके साथ साथ प्रोविजंस करना, रिकमेंडेशंस देना कि ये लोकल लेवल पे बॉडीज जो हैं, टीयर थ्री गवर्नमेंट्स की बॉडीज, ये कैसे अपने रेवेन्यू को मोबिलाइज कर सकती हैं, यानी कैसे अपने रेवेन्यू को इंक्रीज कर सकती हैं। तो ये काम दिया गया था स्टेट फाइनेंस कमीशंस को। तो क्वेश्चन यही उठता है, क्या इन स्टेट फाइनेंस कमीशंस ने अपना काम अच्छे से किया? इसका आंसर है नो। अगर देखो उन्होंने काम अच्छे से किया होता तो आज हम ये आर्टिकल क्यों डिस्कस कर रहे होते। देखो नॉर्मल सा रूल ये है, जब आप किसी बॉडी को पावर देते हो ना काम करने की, जैसे लोकल बॉडीज को फंक्शंस दिए गए कि आपको ये ये काम करना है, तो भैया आप फाइनेंस भी तो दो ना, बिना पैसों के कोई कैसे काम करेगा।
जब अब आप देख लीजिए संविधान में प्रोविजंस हैं साफ साफ, स्टेट गवर्नमेंट्स क्या टैक्स कलेक्ट करेगी, यूनियन गवर्नमेंट क्या टैक्स कलेक्ट करेगी, कौन सा टैक्स कलेक्ट करेगी, और स्टेट गवर्नमेंट के पास रेवेन्यू कम होगा तो इसी वजह से रेवेन्यू शेयरिंग की भी बात कही गई है। सब कुछ संविधान में साफ साफ पे बोल रखा है। लेकिन सेवेंटी थर्ड, सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट के बाद जब लोकल बॉडीज बनी और उनको फाइनेंशियल पावर्स देने की बारी आई तो स्टेट गवर्नमेंट्स ने विरोध कर दिया, नहीं नहीं, उनको लोकल बॉडीज को हम अपने हिसाब से फाइनेंशियल पावर दे देंगे, उनके रेवेन्यू का हम जुगाड़ करके दे देंगे। अगर संविधान में उनके लिए रेवेन्यू का प्रोविजन किया जाता है तो ये तो हमारी जो पावर्स हैं वो कम हो जाएंगी। तो स्टेट गवर्नमेंट्स ने विरोध किया था। स्टेट गवर्नमेंट्स ने बोला था कि हम अपने आप फाइनेंशियल रिसोर्सेज इकट्ठा कर लेंगे, मोबिलाइज कर लेंगे लोकल गवर्नमेंट्स के लिए, आप संविधान में इसका प्रोविजन मत कीजिए। लेकिन देखो स्टेट गवर्नमेंट्स ने ऐसा किया नहीं, उन्होंने बोल तो दिया लेकिन उन्होंने ऐसा किया नहीं। हर पाँच साल में जो स्टेट फाइनेंस कमीशन गठित गठित करने की बात हुई थी ना seventy third seventy fourth constitutional amendment में, उसको भी बहुत ही कम स्टेट गवर्नमेंट्स ने फुलफिल किया है। अब देखो उन्नीस सौ तिरानवे के आसपास ये seventy third sorry seventy third और सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट आई थी और अब चल रहा है दो हज़ार इक्कीस। तो सभी स्टेट्स में पांचवा या फिर सिक्स्थ स्टेट फाइनेंस कमीशन का कार्यकाल चलना चाहिए कायदे से, क्योंकि ऑलमोस्ट तीस साल पूरे हो चुके हैं। हर पाँच साल बाद स्टेट फाइनेंस कमीशन का गठन करना था। लेकिन बहुत कम स्टेट्स ऐसे हैं जहां पे पांचवा या फिर छठा स्टेट फाइनेंस कमीशन काम कर रहा है। पंद्रह स्टेट्स ऐसे हैं और ज़्यादातर स्टेट्स में अभी सिर्फ दूसरे या फिर तीसरे स्टेट फाइनेंस कमीशन ने भी अपनी रिकमेंडेशंस को सबमिट नहीं किया है। जब देखो फोर्टीन्थ यूनियन फाइनेंस कमीशन ने अपनी रिपोर्ट सौंपी थी, यूनियन फाइनेंस कमीशन की हम बात कर रहे हैं, तो यूनियन फाइनेंस कमीशन ने अपनी रिपोर्ट में कहा था कि स्टेट फाइनेंस कमीशंस को विभिन्न स्टेट्स के द्वारा टाइमली गठित करना चाहिए ताकि वो state finance commissions revenue share करने संबंधित रिकमेंडेशंस देश के लोकल बॉडीज के साथ। क्योंकि देखो जब स्टेट फाइनेंस कमीशन का गठन होगा तभी वो लोकल बॉडीज के साथ रेवेन्यू शेयरिंग की रिकमेंडेशन देंगे ना, तभी वो बोलेंगे कि कैसे लोकल बॉडीज अपने रेवेन्यू को इंक्रीज कर सकते हैं। अगर स्टेट फाइनेंस कमीशन का गठन होगा ही नहीं तो वो लोकल बॉडीज के रेवेन्यू को इंक्रीज करने संबंधित रिकमेंडेशंस देंगे कैसे। तो इसीलिए फोर्टीन्थ यूनियन फाइनेंस कमीशन ने बोला था कि विभिन्न स्टेट्स को इसमें डिले नहीं करना चाहिए, हर पाँच साल के बाद स्टेट फाइनेंस कमीशन का गठन करना चाहिए। अब जो फिफ्टींथ यूनियन फाइनेंस कमीशन है वो एक कदम आगे बढ़ गया है। फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन में बोला है चार लाख छत्तीस हजार तीन सौ इकसठ करोड़ की ग्रांट आपको तभी मिलेगी जब आप स्टेट फाइनेंस कमीशन का गठन करोगे। और फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन की रिपोर्ट में यह भी बोला गया है कि मार्च दो हज़ार चौबीस के बाद स्टेट को कोई ग्रांट रिलीज नहीं की जाएगी अगर वो स्टेट फाइनेंस कमीशन का गठन नहीं करते हैं जिसका कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन है।
अब देखो फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन ने तो ये सब कुछ बोल दिया, अब उस पर आज कमेंट कर रहे हैं राइटर। राइटर कहते हैं देखो अगर वेरियस स्टेट गवर्नमेंट्स के द्वारा स्टेट फाइनेंस कमीशंस का गठन कर भी दिया गया तो भी कोई ज़रूरी नहीं कि फिर लोकल बॉडीज़ को फंड्स मिलने स्टार्ट हो जाएंगे, क्योंकि देखो बहुत सारे इश्यूज हैं। अभी तक का एक्सपीरियंस ये कहता है पिछले तीस सालों में स्टेट गवर्नमेंट अगर सीरियस है तो फिर लोकल बॉडीज़ को पर कैपिटा रेवेन्यू का डेवोल्यूशन 6101 तक भी हो सकता है, जिसका प्रोविजन कर्नाटक सरकार के द्वारा किया गया स्टेट फाइनेंस कमीशन की रिकमेंडेशंस के बाद। और उड़ीसा की सरकार ने सिर्फ पर कैपिटा एक सौ सैंतालीस रुपये दिए लोकल बॉडीज को स्टेट फाइनेंस कमीशन की रिकमेंडेशंस के बाद। ये बिल्कुल ही नाम मात्र का रकम है एक सौ इकतालीस रुपये। तो वेरिएशंस इतनी ज़्यादा है। कहने का पॉइंट समझ गए आप, बात सिर्फ स्टेट फाइनेंस कमीशन के गठन करने की नहीं है, बात यह भी है ना कि स्टेट फाइनेंस कमीशन एक्चुअल में ऐसी रिकमेंडेशंस दें जिससे लोकल बॉडीज और ज़्यादा फाइनेंशियली इंपावर हो। आमतौर पे होता क्या है, ये भी देखा गया है, स्टेट फाइनेंस कमीशन का गठन कर भी दिया जाए तो उसमें स्टेट लेवल के ब्यूरोक्रेट्स होते हैं, लोकल पॉलिटिशियंस होते हैं, जिनको फाइनेंशियल मामलों की इतनी समझ नहीं होती। अब यूनियन फाइनेंस कमीशन का जब गठन होता है उसमें तो इतने बढ़िया बढ़िया मेंबर होते हैं, एन के सिंह जिनकी बहुत ज़्यादा रेपुटेशन है। ये देखो अच्छी बात है, मतलब अभी तक स्टेट फाइनेंस कमीशन के जितने भी गठन हुए ना, मेंबर्स उसमें बहुत जाने माने थे, एक्सपर्ट्स थे, लेकिन स्टेट फाइनेंस कमीशन में मेंबर उतने एक्सपर्ट्स होते नहीं हैं, उनके पास नॉलेज का अभाव होता है, तो वो उतने अच्छे से रिकमेंडेशंस दे भी नहीं पाते। तो ये भी इंश्योर करने की आवश्यकता थी यूनियन गवर्नमेंट को, या फिर फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन की रिकमेंडेशंस में कुछ सुझाव देने चाहिए थे कि कैसे ये इंश्योर किया जा सकता है कि स्टेट फाइनेंस कमीशन का गठन करने के बाद भी लोकल गवर्नमेंट्स को फायदा हो। ऐसा नहीं कि नाम नाम के लिए गठन कर दिया गया, बाद में रिपोर्ट ही नहीं सबमिट हुई, ठंडे बस्ते में डाल दिया गया, दो साल लेट रिपोर्ट सबमिट हो रही है और रिपोर्ट सबमिट होने के बाद भी कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। इसके बाद आर्टिकल में एक पॉइंट ये भी बोला जाता है, देखो जब यूनियन फाइनेंस कमीशन अपनी रिकमेंडेशन देते हैं तो फिर इतने सारे स्टेट्स में रेवेन्यू डिवाइड करने के लिए फॉर्मूला वो बताते हैं, जबकि स्टेट फाइनेंस कमीशन का काम तो और भी मुश्किल है क्योंकि लोकल बॉडीज की संख्या किसी स्टेट में बहुत ज़्यादा होती है, तो ये पता लगाना किस लोकल बॉडी की आवश्यकता कितनी है ये आसान काम नहीं है, बल्कि स्टेट फाइनेंस कमीशन में तो और भी ज़्यादा एक्सपर्ट लोग होने चाहिए, तभी वो अच्छी रिपोर्ट बना सकते हैं, अच्छी रिकमेंडेशंस स्टेट गवर्नमेंट को दे सकते हैं। तो कंक्लूजन में लास्ट में यही बोला जाता है। सबसे पहले तो देखो जो लोकल बॉडीज हैं वो भी अपने आप को थोड़ा संगठित करें। जैसे देखो, जब फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन का गठन किया गया था तो वेरियस स्टेट्स को कुछ शिकायतें थी, तो वेरियस स्टेट्स के चीफ मिनिस्टर्स ने आपस में मुलाकात की ताकि सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर डाला जा सके। देखो, यही प्रयास लोकल बॉडीज के द्वारा भी तो दिखने चाहिए ना। लोकल बॉडीज अगर मिल के प्रेशर डालेंगी स्टेट गवर्नमेंट के ऊपर तो स्टेट गवर्नमेंट को मजबूर मजबूर होना पड़ेगा लोकल बॉडीज को पावर देने के लिए। यहाँ पे हम फाइनेंशियल पावर की बात कर रहे हैं। दूसरा ये बोला जाता है सजेशंस में कि जो सिटीजन्स हैं वो भी देखो स्टेट फाइनेंस कमीशंस की रिपोर्ट्स को स्क्रूटिनाइज करें और स्टेट गवर्नमेंट्स की जवाबदेही तय करें। तीसरा देखो, थोड़ा और रिसर्च करने की आवश्यकता है। कर्नाटक जिसने लोकल बॉडीज को ज़्यादा रेवेन्यू दिया वहां पर कैसे डेवलपमेंट आई, क्या उसका इंपैक्ट हुआ। उड़ीसा जिसने कम रेवेन्यू दिया लोकल बॉडीज को, पर कैपिटा सिर्फ 147, तो वहां पे क्या नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिला। थोड़ा और रिसर्च की आवश्यकता है ताकि वेरियस स्टेट गवर्नमेंट्स और मोटिवेट हों लोकल बॉडीज को और ज़्यादा फाइनेंशियल पावर्स देने के लिए। तो फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन में जो रिकमेंडेशन दी गई है ना, 2024 के बाद कोई ग्रांट ना दी जाए स्टेट्स को अगर वो स्टेट फाइनेंस कमीशन का गठन नहीं करती हैं। देखो, इंटेंशन तो अच्छी है बट इससे कोई खास फायदा होगा नहीं, ऐसा राइटर बोलते हैं। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया। हमारी आज की इस डिस्कशन में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.